नमस्कार, मैं हूं vishwanath gorai और अभी आपने एक वीडियो देखा होगा मेरा, rj kaise bane part 1। RJ बनने के लिए क्या-क्या ज़रूरत होती है, उसमें आपने ये तो पता कर लिया कि भैया कौन-कौन सी स्किल्स हैं, कौन-कौन सी 13 पॉइंट्स हैं जो बहुत ज़रूरी है RJ बनने के लिए। लेकिन उसके बाद क्या, आपके अंदर ये 13 पॉइंट हैं, लेकिन उसके बाद आप चाहते हैं कि अब RJ बनना है तो उसके लिए तैयारी कैसे करें, ट्रेनिंग कहाँ से ले, करियर अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं, एंट्री कैसे करें इस फील्ड में, और, और इसके अलावा सैलरी कितनी मिलेगी, एज कितनी है, ये सारी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। तो अगर आपने मेरा पहला वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो को ज़रूर देखें ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि आपके अंदर radio jockey बनने के लिए स्किल्स हैं या नहीं। और अगर आपके अंदर वो सारे स्किल्स हैं तो इस वीडियो को बिल्कुल मिस मत करना, क्योंकि इस वीडियो के बाद आप एक पायदान ऊपर आ जाएंगे RJ बनने के लिए और यह आपकी लाइफ में एक एड ऑन वैल्यू करेगा, आपके ड्रीम को एक स्टेप ऊपर ले जाएगा। तो कैसे RJ बने, आइए जानते हैं।
तो सबसे पहला सवाल आता है कि उम्र क्या होनी चाहिए। जवाब है 18 साल से 50 साल तक। सही सुना आपने, अगर आप 18 साल के हो चुके हैं तो आप radio jockey की जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं और 50 साल की एज तक भी आप radio jockey के करियर में अपनी किस्मत आजमा सकते हैं। दूसरा सवाल है सैलरी कितनी मिलेगी। भाई बीस हजार रुपए पर मंथ से लेकर 2 लाख रुपए, 3 लाख रुपए प्रति महीने तक ये सैलरी स्ट्रक्चर होता है। तो जब आप करियर की शुरुआत करेंगे हो सकता है 20 से पच्चीस हजार रुपए आपको मिले, लेकिन जैसे ही जैसे आप करियर में ग्रोथ लेते जाते हैं आप 2 से 3 लाख रुपए प्रति महीने तक जा सकते हैं। तीसरा सवाल है तैयारी कैसे करें, उसके लिए आगे का वीडियो ध्यान से देखें। सबसे पहले आप अपनी पर्सनालिटी को परखें कि आपको सबसे ज्यादा क्या भाता है। Bollywood, religion, politics, sex, humour, social, money, business, local चीजें, कुकिंग, फैशन, ट्रैवलिंग या फिर कुछ और। हालांकि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपको क्या भाता है, बल्कि फर्क ये पड़ता है कि आप इन सब की जानकारी कितनी रखते हैं या बिल्कुल नहीं रखते हैं, क्योंकि इन सारी चीजों की जानकारी रखना बहुत जरूरी है। रेडियो पर फिलहाल सेक्स, रिलीजन और पॉलिटिक्स के सब्जेक्ट को ज्यादा टच नहीं करते हैं, क्योंकि हम इंफोटेनमेंट के साथ चलते हैं और इसमें इन सब्जेक्ट्स को जो कि कंट्रोवर्शियल होती है उसको अवॉइड करते हैं। आपको अपनी नॉलेज इनहेंस करनी है हर मुद्दे पर। फिर आपको ये प्रैक्टिस करनी है कि आप एक न्यूज को कितने अलग-अलग तरीकों से बता सकते हैं। RJ को सुनिए, ह्यूमर का इस्तेमाल करिए, इंफोटेनमेंट दीजिए। आपकी बातों में इंफोटेनमेंट होना चाहिए। एक बार में आपको 45 से 60 सेकंड तक ही बोलना होता है। किसी का इंटरव्यू हो तो आप 90 से 120 सेकंड तक बोल सकते हैं। फर्जी बातें कम, ह्यूमर और इन्फो पर ज्यादा फोकस करिए। फैक्ट निकालिए और अपनी बातों में नई चीजें बताइए। और नई चीजें कहां से आएंगी? जब आप रिसर्च करेंगे, पढ़ेंगे, रीडिंग करेंगे, वीडियोस देखेंगे, इंटरनेट पे सर्च करेंगे, न्यूज़पेपर पढ़ेंगे, मैगजीन्स पढ़ेंगे, स्टोरीज पढ़ेंगे और उस इंफॉर्मेशन को आप यूज कर सकते हैं। इसके अलावा एक जो इंपॉर्टेंट चीज है वो है लोकल बात, जो लोगों को कम से कम पता हो, सर्च करिए, पता करिए, ऑब्जर्व करिए। ऑब्जर्वेशन आपका बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। आप जब भी कहीं निकल रहे हैं रोड पे इधर उधर देखिए, ऑब्जर्व करिए क्या चीजें चल रही हैं, उनको अपने अलग अंदाज में आप कैसे उसको प्रेजेंट कर सकते हैं, लोगों को कैसे बता सकते हैं। हर रोज मोबाइल पर अपनी आवाज रिकॉर्ड करिए, किसी रेडियो पर्सनालिटी को अपनी आवाज सुनाकर गाइडेंस लीजिए। तो ये सारी चीजें आप तब करना शुरू करें अगर आपके अंदर वो तेरह पॉइंट्स हैं जो मैंने rj kaise bane वीडियो पार्ट वन में बताया है। इसके आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है rj ka kaam kya hota hai. RJ का काम होता है शो बनाना, यानी कि अपना जो शो होता है उसको बनाना, उसको तैयार करना, कंटेंट निकालना उसके लिए, शो को करना, music प्ले करना, इंटरव्यू करना, इसके अलावा आउटडोर ब्रॉडकास्टिंग यानी कि ओबी करना, स्टूडियो से बाहर जाकर किसी प्रोग्राम को कवर करना, स्टेज प्रेजेंस देना, स्टेज पर शो करना, स्टेज पर शो होस्ट करना, नए नए आइडियाज से टीम के साथ ब्रेनस्टॉर्मिंग करना। नेक्स्ट पॉइंट है अप्लाई कहाँ करें, ये बहुत जरूरी है। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले इंटरनेट पे जाना है, आपको कमर्शियल रेडियो स्टेशन और कम्युनिटी रेडियो स्टेशन की लिस्ट अपने शहर की निकालिए कि आपके शहर में कौन कौन से स्टेशन, रेडियो स्टेशन रन कर रहे हैं, उनके वेबसाइट्स पर जाइए, वहां पे जो मेल आईडीज दी हुई हैं या फिर फॉर्म दिया हुआ है वहां पे अपना रिज्यूमे सबमिट करिए। अगर आप मेल कर रहे हैं तो ये ध्यान रखिएगा, radio jockey के मेल के लिए जब भी आप अप्लाई करते हैं तो साथ में अपना वॉइस लिंक और आजकल इंस्टा, फेसबुक, लिंक्डइन, चिंगारी जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आप हैं उसके लिंक्स जरूर सबमिट करिए। दूसरा ऑप्शन ये है कि अगर आप लोकल लेवल पर उस शहर में मौजूद हैं तो उन रेडियो स्टेशंस पर जाइए, वहां पे programming head, regional programming head, जो भी प्रोग्रामिंग टीम है उनसे मिलिए, उनको जाकर बताइए कि आप radio jockey बनना चाहते हैं, उनको अपना सीवी सबमिट करिए। लेकिन उससे पहले आपको तैयारी पूरी करनी है, आपको लिंक्स की प्रिपरेशन रखनी है, आपको अपने आप को स्ट्रांग कैंडिडेट बनाकर ले जाना है कि जब आपका इंटरव्यू हो एटलीस्ट वो आपको लेने के बारे में सोचे। ऐ वहीं आप चले गए और मैं radio jockey बनना चाहता हूं तो किसी के पास इतना टाइम नहीं है कि वो आपको radio jockey बनाने के लिए बैठा है। कई बार ये होता है कि आपको अगर लग रहा है कि आप नहीं कर पा रहे हैं, कोशिश करिए आपको इंटर्नशिप मिल जाए, दो तीन महीने की इंटर्नशिप मिल जाए। इंटर्नशिप से आप बहुत सीखते हैं, लाइव आरजेस के साथ आप काम करते हैं, आपको पता चलता है किस तरीके से क्या करना है, तो उसका भी फायदा मिलता है। अब आप कहेंगे इंटर्नशिप ये क्या बला है। <laughs> हाँ, अभी आपको आरजे की ट्रेनिंग तो मिली नहीं है, तो अच्छा होगा अगर आप किसी रेडियो स्टेशन में पहले तीन महीने के लिए इंटर्नशिप कर ले, आपको काफी नॉलेज हो जाएगी और जॉब मिलना भी आसान हो जाएगा क्योंकि वहां के लोग आपके कामकाज को देख चुके होंगे। फिर सभी रेडियो स्टेशन पर अप्लाई करिए। इंटर्नशिप खत्म होने के बाद शुरू में सैलरी पे फोकस ना करें, कम सैलरी पे भी ज्वाइन कर लो। हाँ, अप्लाई करने से पहले अपना डिजिटल अकाउंट सारे प्लेटफॉर्म पर जाकर ओपन करें, उस पर एक्टिव हो जाइए, उस पर वीडियोस बनाइए, उस पर अपने RJ लिंक्स जो आपने प्रिपेयर करे हैं वो डालिए और कोशिश करिए कि कंटेंट बहुत स्ट्रांग हो। अगर एवं ही कुछ भी आप बना के डालते हैं तो फिर एवं ही इंटरव्यू लेने वाला भी आपको एवं ही टाटा बाय बाय करके बाय बाय कर देगा। <laughs> अगर आपके शहर में Rj hunt हो रहा है तो उसमें पार्टिसिपेट जरूर करिए, लगातार प्रैक्टिस करते रहिए। मेरे जो भी वीडियोस हैं rj kaise bane part one, part two, part three, इसके अलावा आरजे बनने के लिए myths एंड फैक्ट्स, ये सारे वीडियोस देखिए देखिए और बार बार प्रैक्टिस करिए, अपनी नॉलेज इन्हेंस करते रहिए, खूब अखबार पढ़िए, बुक पढ़िए, शेरो शायरी लिखिए, इंटरनेट पर जाकर रिसर्च करिए। लिखना बहुत जरूरी है, पढ़ना बहुत जरूरी है, सुनना बहुत जरूरी है। और इन सब के बीच जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि एक RJ Link में क्या-क्या होना चाहिए। वो RJ Link जब आपका एक मिनट का होता है, उस RJ Link में आपका अपना खुद का इंट्रो, आपके स्टेशन का इंट्रो, उसके बाद कोई एक ऐसी इंफॉर्मेशन जो बहुत कम लोगों को पता है, अगर वो पता है, सभी को पता है, तो उसे कहने का अंदाज आपका अलग होना चाहिए, बिल्कुल डिफरेंट तरीके से उस बात को आपको रखनी है। ऐसा नहीं है कि बस आपने न्यूज़ पेपर उठाया, न्यूज़ पढ़ी और चले आए। Radio jockey कभी भी न्यूज़ anchor नहीं होता है। उसको कोई भी खबर को या फिर कोई भी इंफॉर्मेशन को अपने अंदाज में एक अलग तरीके से बताता है और उसके ऊपर रिसर्च भी करता है। ऐसा नहीं है कि जितनी न्यूज़ है बस कोई इन्फॉर्मेशन पता चली बस उतनी ही बता दी। अगर आप उस पर और रिसर्च करेंगे, उसके तह तक जाएंगे और कुछ अमेजिंग फैक्ट्स निकाल के लाएंगे और वो लोगों को बताएंगे तो मजा आएगा। कोशिश करिए उस इन्फॉर्मेशन को देते वक्त थोड़ा सा ह्यूमर आए, थोड़े से पंचेस आए, थोड़ा सरकाजम आए। ये सारी चीजें अगर आपके एक 45 सेकंड एक मिनट के लिंक में होगा तो आप कमाल कर दोगे। ज्यादा बोलने की कोशिश मत करिए, कम शब्दों में ज्यादा बोलने की कोशिश करिए। मतलब आपको शब्द कम यूज करने हैं, कम बोलना है। Radio jockey की ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं होती है, ट्रस्ट मी। आपको कम बोलना है, कम शब्दों में आपको ज्यादा से ज्यादा ह्यूमर, मजा, एंटरटेनमेंट, इंफोटेनमेंट और अपना टैलेंट दिखाना है। इसीलिए तो आरजे को शब्दों का जादूगर भी कहते हैं। तो बस आपको इतनी सारी तैयारी करनी है और इस करियर के लिए अपने आप को फिट कर लेना है।
तो आपको पता चल गया radio jockey kaise bane part 2 के इस वीडियो में कि radio jockey बनने के लिए अब आपको मेहनत कितनी करनी है। तो ये सारी चीज़ें जो मैंने इस वीडियो में बताई, बड़े ही ध्यान से देखिए, नोट डाउन करिए, पेन डाउन करिए, बार-बार देखिए वीडियो को, समझिए और प्रैक्टिस करिए। अगर आपने ये प्रैक्टिस कर ली तो आपको radio jockey बनने से कोई नहीं रोक सकता। ये मेरा चैलेंज है। 2007 में मैंने रेडियो शुरू किया था, रेडियो की जॉब शुरू करी थी। उसके पहले भी मैं कहीं ना कहीं कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली रेडियो से जुड़ा रहा था, लेकिन फुल्ली तौर पे 2007 में मैंने रेडियो शुरू किया और ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं इतने सालों के एक्सपीरियंस से लेकर आया हूँ। और ये अगर आपने कर लिया, इतनी प्रैक्टिस कर ली, तो आप radio jockey के करियर में बहुत आगे तक जाएंगे, कोई आपको रोक नहीं सकता। चैलेंज करता हूँ जी, बिल्कुल। तो बस अगर आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा तो फिर इस वीडियो को लाइक करिए और कमेंट में अपने क्वेश्चंस ज़रूर दीजिएगा। अगला वीडियो मैं आपके प्रश्नों के आधार पे लेकर आऊँगा कि क्या-क्या सवाल अभी भी रह गए हैं, क्योंकि दो वीडियो जो मैंने बनाए हैं ये सफिशिएंट है, लेकिन फिर भी बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो रह जाते हैं। उन सवालों के उत्तर लेकर मैं अपना थर्ड वीडियो लेकर आऊँगा, rj kaise bane पार्ट थ्री। फिलहाल थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिए, बहुत ख्याल रखिए, और रेडियो में जीने वालों के लिए या फिर रेडियो जिनका ड्रीम जॉब है उनको ये वीडियो फॉरवर्ड करिए। Thank you so much, take care, bye bye.